Hello everyone, welcome to my channel conceptual genetics and breeding. So आज की अपनी इस वीडियो में हम pre Mendelian concepts of heredity discuss करेंगे। ये हमारी वीडियो का दूसरा पार्ट है। पहले पार्ट में हम ऑलरेडी चार कॉन्सेप्ट डिस्कस कर चुके हैं। जो हमारा जो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है वो है theory of epigenesis. सो सबसे पहले epigenesis क्या होता है हम ये डिस्कस करेंगे। सो epigenesis एक प्रोसेस है जिसमें जो प्लांट्स हैं या एनिमल्स हैं या फंजाई है वो हमारे किससे डेवलप होते हैं, या तो सीड से, स्पोर से या एग सेल से। स्टेप बाय स्टेप इनका डेवलपमेंट होता है। ओके, और उसके बाद ये एक कंप्लीट ऑर्गेनिज्म बन जाते हैं। तो अगर हम इंग्लिश में डिफाइन करेंगे तो epigenesis is the process by which plants, animals and fungi they develop from seed, spores और eggs through a sequence of steps in which cells differentiate and organ, organ form. So, पुरानी हमारी जितनी भी थ्योरी हैं, चाहे वो थ्योरी फ्लूइड थ्योरी हो, चाहे जो हमारी रिप्रोडक्टिव ब्लड थ्योरी थी, प्री फॉर्मेशन थ्योरी थी जो हमने फर्स्ट पार्ट में डिस्कस किया है वीडियो के, वो सब थ्योरीज में जो साइंटिस्ट हैं उन्होंने बोला कि हमारे जो सारे बॉडी पार्ट होते हैं वो हमारे उसमें रिप्रोडक्शन में भाग लेते हैं, यानी कि वो कुछ ना कुछ अपना पार्ट बनाते हैं जो पार्ट रिप्रोडक्टिव सेल्स में जाता है और वहाँ से वो जो न्यू जनरेशन है, जो न्यू चाइल्ड है, उसमें वो कैरेक्टर्स पहुँच जाते हैं। लेकिन जो वॉल्फ है इन्होंने क्या दिया, theory of epigenesis दी। इन्होंने बोला कि सब सारे बॉडी पार्ट रिप्रोडक्शन में भाग नहीं लेते हैं, heredity में या कैरेक्टर्स की inheritance में पार्ट नहीं करते हैं। उन्होंने बताया कि जैसे प्री फॉर्मेशन थ्योरी थी उसमें क्या था कि जो स्पर्म सेल्स है उसके जो हेड में हेड है ऑलरेडी वहाँ पे एक छोटी फॉर्म में जो चाइल्ड है वो रहता है और वो बाद में जब रिप्रोडक्शन होता है, मतलब जब फर्टिलाइजेशन होता है, उसके बाद वो बस आकार में बड़ा होके एक चाइल्ड के रूप में डेवलप हो जाता है। तो लेकिन वॉल्फ ने बोला कि जो हमारा जो ऑर्गन्स बनते हैं वो पहले से बने हुए नहीं हैं, यानी अगर वो प्लांट है तो उसमें सीड बनता है और सीड से फिर नया प्लांट बनता है। ओके, ये एक स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस है। उन्होंने बोला कि सीड पहले जर्मिनेट होगा, उसमें कुछ लीव्स बनेंगी, फिर उसमें स्टेम बनेगा, ओके, फिर उसमें पूरा प्लांट बन जाएगा, ऐसे स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस होके। ओके, और अगर मान लो वो एनिमल्स हैं वहाँ पे एग सेल बनती हैं या स्पर्म्स बनते हैं, फंजाई है वहाँ पे स्पोर्स बनते हैं, तो उन्होंने बोला कि सीड से, स्पोर से या एग सेल से स्टेप बाय स्टेप एक एक ऑर्गन बनता है। ये नहीं है कि पहले से ही सारे ऑर्गन बने हुए हैं, पहले से ही पूरा कंप्लीट छोटी फॉर्म में प्रेजेंट है, ऐसा नहीं होता है। तो इन्होंने इसको क्या बोला, epigenesis बोला, और अपनी थ्योरी इन्होंने क्या बोली, epigenesis theory. ओके, और ये जो थ्योरी है ये हमारी कहती है कि जो भी हमारे एग सेल्स हैं और स्पर्म्स हैं वो अनडिफरेंशिएटेड सेल्स होती हैं, मतलब कि पहले से ही एग सेल में या स्पर्म में ऑर्गन्स बने हुए नहीं हैं, यानी कि कोई कंप्लीट चाइल्ड या कुछ भी पहले से डेवलप नहीं है, वो एक सेल्स हैं बस। अनडिफरेंशिएटेड का मतलब है कि उनका कोई ऑर्गन नहीं है, कोई वो स्पेशलाइज्ड सेल नहीं है, ठीक है, वो अनडिफरेंशिएटेड सेल हैं। और बाद में जब फर्टिलाइजेशन होता है एग सेल और स्पर्म्स के बीच में, ठीक है, यानी मेल और फीमेल के बीच में जब रिप्रोडक्शन के दौरान जब हम क्रॉसिंग करते हैं और उसके बाद जो जाइगोट बनता है, ओके, क्या बनता है, जाइगोट बनता है। ये जो जाइगोट है इससे फिर एम्ब्रियो और फिर कंप्लीट जो हमारा चाइल्ड है वो डेवलप हो जाता है। तो यानी कि ये अनडिफरेंशिएटेड सेल है, इनसे डिफरेंशिएशन होके डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन्स बनते हैं, यानी कि जाइगोट में डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन्स बनते हैं और फिर वो कंप्लीट जो अडल्ट है उसके ऑर्गन्स बन जाते हैं, मतलब कि जो हमारा चाइल्ड है हम कह सकते हैं कि वो पूरा डेवलप हो जाता है। तो सबसे पहले अनडिफरेंशिएटेड इन्होंने बताया कि अनडिफरेंशिएटेड सेल्स होती हैं, एग सेल या स्पर्म सेल या सीड्स प्लांट्स के केस में, उनमें क्या होता है, फर्टिलाइजेशन के बाद जाइगोट और एम्ब्रियो बनता है और जाइगोट और एम्ब्रियो में फिर डिफरेंशिएशन होके डिफरेंट डिफरेंट बॉडी पार्ट्स बन जाते हैं। इसीलिए इन्होंने इस थ्योरी को क्या बोला, epigenesis theory बोला। फिर जो नेक्स्ट थ्योरी आई हमारी वो आई theory of acquired characters. और ये थ्योरी किसने दी, ये जो एक फ्रेंच बायोलॉजिस्ट थे लेमार्क, उन्होंने ये 1744 में ये थ्योरी दी। ओके, इन्होंने क्या बोला, इन्होंने बोला कि जो भी कैरेक्टर हमारा एक बार एक्वायर्ड कर लिया गया है या एक बार एक कैरेक्टर हमारे अंदर आ गया है वो हमारी प्रोजेनी में फिर ट्रांसफ़र हो जाएगा, मतलब जो हमारी जो नेक्स्ट जनरेशन होगी उसमें ट्रांसफ़र हो जाएगा। ओके, तो इन्होंने क्या बोला कि अगर हम कोई भी कैरेक्टर अपने अंदर डेवलप कर लेते हैं, एक्वायर करने का मतलब होता है कि नया कैरेक्टर डेवलप कर लेना, हमें वो बाई बर्थ वो नहीं था, हमने उसको एक्वायर किया है, ठीक है, हमने उसको डेवलप किया है, वो कैरेक्टर फिर हमारा नेक्स्ट जनरेशन में ट्रांसफ़र हो जाता है। उन्होंने इसीलिए इस थ्योरी को क्या बोला, theory of acquired characters. इसका क्या मतलब हुआ, अगर किसी आदमी ने स्ट्रॉन्ग मसल्स डेवलप कर लिए हैं एक्सरसाइज के दौरान, एक्सरसाइज करके, तो वो मसल्स उसके चिल्ड्रंस में ट्रांसफ़र हो जाएँगी, यानी कि उसके बच्चों की भी मसल्स स्ट्रॉन्ग ही होंगी। इसीलिए ये theory of acquired characters है कि हमने अगर कोई कैरेक्टर एक्वायर्ड कर लिया है वो हमारी प्रोजेनी में भी आगे पहुँच जाएगा। ओके, और अगर कोई इंसान वीक बन गया तो उसके चिल्ड्रंस भी वीक होंगे।
ये थ्योरी हमें हमारी ये समझाती है, बट ये सही नहीं है, ऐसा नहीं होता है। ओके, तो इसीलिए इस थ्योरी को रिजेक्ट कर दिया गया। किसने रिजेक्ट किया इसको? वीजमान ने। इन्होंने एक्सपेरिमेंट्स किए रैट के ऊपर और इन्होंने इस थ्योरी को रिजेक्ट कर दिया। ओके, इन्होंने क्या, बोला कि ऐसा नहीं होगा कि कोई कैरेक्टर हमने एक्वायर कर लिया तो वो अगली जनरेशन में भी चला जाएगा, ऐसा नहीं होगा। इन्होंने क्या किया, इन्होंने रैट पे एक्सपेरिमेंट किए। इन्होंने क्या किया, बाईस जनरेशन तक इन्होंने रैट की जो टेल है उसको कट कर दिया। अगर मान लो हमने टेल को कट कर दिया तो थ्योरी ऑफ एक्वायर्ड कैरेक्टर्स के अकॉर्डिंग वो नेक्स्ट जनरेशन में जो भी चूहे होंगे, उस जो वो जो चूहा है उसके जो भी मतलब बच्चे होंगे, चूहे होंगे, उनकी पूंछ नहीं होनी चाहिए। यही तो है कि अगर उसकी पूंछ हमने काट दी तो अगली जनरेशन में पूंछ नहीं होगी। ओके, तो वो बिना पूंछ के ही होगा अगले जनरेशन में। पर ऐसा नहीं हुआ। जितनी भी बार उन्होंने चूहे की पूंछ काटी, अगली जनरेशन में चूहों के पास पूंछ थी। मतलब कि ऐसा नहीं हुआ कि अगर हमने कैरेक्टर को ख़त्म कर दिया तो वो अगली जनरेशन में भी ख़त्म हो गया, ऐसा नहीं हुआ। ओके, मतलब कि ये जो थ्योरी ऑफ एक्वायर्ड कैरेक्टर है, इन्होंने इसको डिसअप्रूव कर दिया। इन्होंने बोला कि कैरेक्टर हमारे जीन्स, इन्होंने बताया कि ऐसे नहीं होगा कि कि किसी ने कोई कैरेक्टर किसी में नहीं है तो उसकी अगली जनरेशन में भी नहीं होगा। हो सकता है कि यहाँ पे कोई कैरेक्टर ना हो तो अगली जनरेशन में हो सकता है वो कैरेक्टर हो। ओके, तो इसीलिए ये थ्योरी हमारी रिजेक्ट कर दी गई बाई वीजमान। ओके, इन्होंने वीजमान ने फिर एक अलग थ्योरी दी, उसको भी हम डिस्कस करेंगे। जो नेक्स्ट थ्योरी आई वो है हमारी थ्योरी ऑफ pengenesis. इसको किसने दिया? इसको चार्ल्स डार्विन ने दिया 1809 में। ओके, ये बहुत ही फेमस साइंटिस्ट थे चार्ल्स डार्विन उस टाइम के। इन्होंने वो थ्योरी ऑफ pengenesis दी। थ्योरी ऑफ pengenesis हमें क्या कहती है कि ये हमारी कहती है कि जो बहुत ही छोटे-छोटे और <coughs> एक्सक्यूज मी, बहुत ही छोटे-छोटे हमारे क्या होते हैं, कुछ गेम्यूल्स होते हैं, यानी कि हर एक बॉडी पार्ट, इन्होंने भी यही बोला कि जितने भी हमारे बॉडी पार्ट होते हैं वो छोटे-छोटे गेम्यूल्स बनाते हैं और इनको ब्लड स्ट्रीम के थ्रू वो ट्रांसफ़र कर देते हैं सेक्स ऑर्गन्स में। ओके, तो क्या इन्होंने क्या बोला कि जो भी बॉडी है उसमें क्या होंगे, जितने भी पार्ट्स हैं, ओके, हेड है, हैंड है, stomach and all other body parts, okay, सब में गेम्यूल्स बनेंगे। वो गेम्यूल्स हमारे सेक्स, जो हमारे सेक्सुअल ऑर्गन्स हैं वहाँ पे ट्रांसफ़र हो जाएंगे और वो इस ऐसे करके वो नेक्स्ट जनरेशन में ट्रांसफ़र हो जाते हैं। ओके, तो इन्होंने बोला कि जो भी गेम्यूल्स हैं, जो छोटे-छोटे बॉडी पार्ट्स हैं, वो हर एक बॉडी पार्ट में बनेंगे, वो हमारे सेक्स ऑर्गन में चले जाएंगे, वहाँ से वो जो गैमीट्स बनते हैं वो गैमीट्स में ट्रांसफ़र हो जाएंगे। और जब फर्टिलाइजेशन होगा मेल और फीमेल गैमीट के बीच में, तो वहाँ से फर्टिलाइजेशन होके वो हमारे जो हमारा न्यू चाइल्ड डेवलप होगा उसमें सारे कैरेक्टर्स चले जाएंगे। ओके, तो उन्होंने बताया कि अगर कोई डिफेक्टिव गैम्यूल बन गया, किसी बॉडी पार्ट में वो डिफेक्टिव गैम्यूल बन गया, तो जो आगे जो बनेंगे, जो चाइल्ड होंगे या जो इंडिविजुअल होंगे, उनमें वो कैरेक्टर नहीं पहुँच पाएगा, यानी वो बॉडी पार्ट उनका डिफेक्टिव हो जाएगा। ओके, तो उन्होंने बोला कि मान लो कि सपोज किसी जो चाइल्ड है, कभी-कभी क्या होता है उनमें कोई पार्ट, बॉडी पार्ट डिफेक्टिव होता है, हैंड में प्रॉब्लम होती है या और अदर बॉडी पार्ट्स में प्रॉब्लम होती है, तो उन्होंने इसको एक्सप्लेन करने की कोशिश की। उन्होंने कहा कि अगर किसी जो मदर में या फादर में कोई गैम्यूल बना, कोई डिफेक्टिव गैम्यूल बन गया, तो वो बच्चे में भी ट्रांसफ़र हो जाएगा और फिर बच्चे में वो डिफेक्टिव हो जाएगा। ओके, तो ये जो थ्योरी है इसको भी रिजेक्ट कर दिया गया बिकॉज इसका कोई भी साइंटिफिक प्रूफ इन्होंने नहीं दिया। ओके, ये इन्होंने बस थ्योरी दी, इन्होंने कोई साइंटिफिक प्रूफ नहीं दिया। इन्होंने बोला कि हर एक बॉडी पार्ट से गैम्यूल्स बनेंगे जो एग सेल में ट्रांसफ़र हो जाएंगे और वहाँ से फिर वो जब एम्ब्रियो बनेगा नया और फिर उससे जो चाइल्ड डेवलपमेंट होगा वो उसमें बच्चे में पहुंच जाएंगे सारे के सारे बॉडी कैरेक्टर्स। बट ये थ्योरी भी रिजेक्ट कर दी गई बिकॉज इसका कोई साइंटिफिक प्रूफ नहीं था। नेक्स्ट जो हमारी थ्योरी है वो है germplasm theory. ओके, ये जो germplasm theory है ये हमारी किसने दी? ये वीजमान ने दी और ये एक्सेप्टेड थ्योरी है। ओके, इन्होंने वीजमान ने, हमने पहले बताया कि इन्होंने पहले जो थ्योरी थी हमारी जो lemarkism था, थ्योरी ऑफ एक्वायर्ड कैरेक्टर कहते हैं जिसको, उसको रिजेक्ट कर दिया था अपने जो हम इन्होंने चूहों पे एक्सपेरिमेंट किया था उसके थ्रू। और इन्होंने उसके बाद 1889 में germplasm theory ओके इन्होंने दी। ओके, germplasm theory हमारी क्या कहती है कि इन्होंने बताया कि बॉडी पार्ट में टिश्यूज़ जो होते हैं, हमारी जो कंप्लीट बॉडी है उसमें दो टाइप के टिश्यू होते हैं, एक होता है germplasm और दूसरे होते हैं सोमेटोप्लाज्म। ओके, तो इन्होंने जो हमारे रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होते हैं उनको इन्होंने germplasm कहा और जो हमारी पूरी बॉडी है उसको इन्होंने सोमेटोप्लाज्म कहा। ओके, बिकॉज अब हम सबको पता है कि ओनली रिप्रोडक्टिव जो हमारे ऑर्गन्स होते हैं वही हमारे वहाँ पे हमारी जो रिप्रोडक्टिव सेल्स होती हैं, एग सेल और स्पर्म, वो बनते हैं और सिर्फ स्पर्म और एग सेल ही रिप्रोडक्शन में भाग लेते हैं। ओके, यानी कि नेक्स्ट जनरेशन में जो भी कैरेक्टर्स ट्रांसफ़र होंगे, जो भी जीन होंगे, वो हमारे स्पर्म सेल्स और एग सेल्स के थ्रू ट्रांसफ़र होंगे। तो जो germplasm है हमारे, उन्होंने germplasm किसको कहा? जो रिप्रोडक्टिव टिश्यूज थे जहाँ पे गैमेट्स बन रहे थे, यानी मेल और फीमेल गैमेट्स बनेंगे, उन्होंने उनको रिप्रोडक्टिव टिश्यू कहा। और सोमेटोप्लाज्म उन्होंने किसको कहा? सोमेटोप्लाज्म उन्होंने जो भी अदर बॉडी टिश्यूज हैं जो कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से रिलेटेड नहीं है, उन्होंने उनको क्या बोला? सोमेटोप्लाज्म बोला। तो उन इस बेसिस पे उन्होंने बताया कि जो ट्रांसमिशन होता है कैरेक्टर्स का एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में, वो सिर्फ और सिर्फ germplasm के थ्रू होता है। यानी कि या तो एग सेल के थ्रू अगर फीमेल है, अगर अगर मेल है तो स्पर्म के थ्रू ही होगा। यानी जो भी हमारी कंप्लीट बॉडी है वो हमारे जो सोमेटोप्लाज्म है वो उसमें रिप्रोडक्शन में भाग नहीं लेता है। सिर्फ जो हमारे जो सेक्स ऑर्गन है और जो वहाँ पे सेल्स बनती हैं, स्पर्म सेल और एग सेल, वही रिप्रोडक्शन में आगे भाग लेती है। ओके, तो जो भी चेंज होगा, अगर जो हमारा germplasm है, जो रिप्रोडक्टिव सेल्स हैं, जो रिप्रोडक्टिव टिश्यूज़ हैं, अगर उनमें कोई चेंज आता है तो वही चेंज हमारा नेक्स्ट जनरेशन में जाएगा। ओके, यानी कि जो भी चेंज आएगा वो एग सेल या स्पर्म में आएगा और वहाँ से वो अगली जनरेशन में यानी कि चाइल्ड में ट्रांसफ़र हो जाएगा। और अगर हमारी सोमेटिक सेल्स में यानी सोमेटोप्लाज्म में, हमारे हैंड में या फुट में या एनी अदर बॉडी पार्ट में कोई चेंज आता है तो वो अगली जनरेशन में ट्रांसफ़र नहीं होगा। इसीलिए उन्होंने जो चूहों का एक्सपेरिमेंट था, पूंछ उन्होंने कट की थी, यानी पूंछ एक हमारा सोमेटोप्लाज्म है, एक बॉडी का पार्ट है। ओके, तो अगली जनरेशन में फिर भी पूंछ आ गई चूहों की, यानी कि ये ट्रांसफ़र नहीं होगा। उन्होंने बोला कि जो रिप्रोडक्टिव सेल्स हैं, एग सेल हैं या स्पर्म है, अगर वहाँ कोई चेंज आता है तो वही अगली जनरेशन में ट्रांसफ़र होता है। तो इस थ्योरी को ब्रॉडली एक्सेप्ट किया गया, ओके, क्योंकि इन्होंने एक्सपेरिमेंट करके इन्होंने साइंटिफिकली इसको प्रूफ भी किया। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये थ्योरी ऑफ pengenesis और germplasm theory है। pengenesis theory ने क्या कहा कि हर एक बॉडी पार्ट में कुछ गैम्यूल्स बनते हैं, ओके, हैंड से, फुट से, वो हमारे जो रिप्रोडक्टिव टिश्यूज़ होते हैं, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होते हैं, वहाँ पहुँच जाते हैं। ओके, हमें पता है कि रिप्रोडक्टिव जो सेल्स होती है वहाँ पे स्पर्म बनता है मेल में और फीमेल में एग सेल बनती है। उन्होंने क्या बताया कि जो भी गैम्यूल्स हैं वो हर एक बॉडी पार्ट से आके रिप्रोडक्टिव सेल्स में आ जाएंगे, वहाँ से स्पर्म में, और ये देखो यहाँ पे इस बॉडी से आप सबको पता चलेगा एग सेल में पहुँच जाएंगे और वहाँ से वो जाइगोट में पहुँच जाएंगे। पर ऐसा नहीं है, सिर्फ जो गैम्यूल्स है वो सब जगह नहीं बनते हैं। ओके, germplasm theory ने हमें बताया कि सिर्फ जो रिप्रोडक्टिव पार्ट्स होते हैं, जो जेने वहाँ पे जेनेटिक इन्फॉर्मेशन होती है, वो हमारी स्पर्म सेल्स में मेल से और फीमेल से वो एग सेल में हमारी पहुँच जाती है। ओके, और वहाँ से वो जाइगोट में पहुँचती है और जाइगोट से फिर कंप्लीट हमारा जो चाइल्ड है या कह सकते हैं जो नेक्स्ट जनरेशन ऑफ स्प्रिंग है वो डेवलप हो जाते हैं। तो यहाँ पे हमने देखा कि सिर्फ और सिर्फ अगर कोई चेंज आएगा वो हमारा सिर्फ जो स्पर्म सेल्स और एग सेल हैं, अगर वहाँ पे कोई चेंज आता है तो उसी से वो बच्चे में भी चेंज आएगा। तो ये हमारी लास्ट थ्योरी है जो मोस्ट वाइडली एक्सेप्टेड है, जिसको क्या कहते हैं, germplasm theory कहते हैं। तो ये सारे कॉन्सेप्ट हमारे मेंडल्स लॉज से पहले दिए गए हैं। ओके, Mendel ने जो हमारा एक्सपेरिमेंट्स किए, जो heredity के जो लॉ दिए, यानी कैरेक्टर्स कैसे एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में ट्रांसफ़र होते हैं, ये हमें Mendel ने बताया। मेंडल्स लॉज जो inheritance के हैं वो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं।